हेलो एवरीवन, देखिए REET का पेपर होने के बाद आप लोगों को जो आंसर के में प्रॉब्लम आ रही है, इसके ऑथेंटिक आंसर्स हम लेके आए हैं, जहां पर हम आज इस वीडियो में सिर्फ PARYAVARAN के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। आगे हम एग्जैक्ट आंसर आपको जो अदर वीडियोज़ है उसमें बताएंगे। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर PARYAVARAN का कि विश्व में कांगसू की तरफ से माउंट एवरेस्ट पर सफलतापूर्वक चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन है? तो ये संतोष यादव हैं जो सफलतापूर्वक पर, जो है कांगसू की तरफ से पर, एवरेस्ट पर चढ़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये जो है 22 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रेडियो प्रसारण की शुरुआत वर्ष जो है वो कौन सा था? देखिए शुरुआत तो 1923 में ही हो गई थी। 1923 में मुंबई में सबसे पहले रेडियो को स्टार्ट किया गया था, लेकिन जो ऑफिशियली इसका अनाउंसमेंट था, प्रसारण था, वो 1927 से स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए से ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो आपको पता ही है विटामिन ए जो है वो आंखों के लिए होता है स्पेशली, तो इसी से संबंधित है रतौंधी रोग, जहाँ पर आंखों की पुतलियाँ जो है वो कमज़ोर हो जाती है, तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौर परिवार का सबसे बड़ा क्वेश्चन, ये तो सबसे इजी क्वेश्चन रहा है, बृहस्पति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए विशिष्ट सामान्य का सिद्धांत निम्न में से किसका उपयोग होता है? तो ये निम्न में इसमें जो होगा वो आगम विधि में ही इसका उपयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानीखेत रोग किससे संबंधित है? तो ये रानीखेत रोग जो है वो मुर्गियों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PARYAVARAN के जैविक घटक के रूप में हम जानते हैं, तो ये आप लोगों को एग्जैक्ट पता ही होगा। देखिए जो पौधे होते हैं वो जैविक घटक में हम उन्हें कंसिडर करते हैं। नेक्स्ट है, वनोन्मूलन का दुष्परिणाम है। तो वन उन्मूलन का दुष्परिणाम जो होता है उसमें मृदा अपरदन में क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है। मृदा अपरदन का मतलब ये होता है कि मिट्टी की जो परत है वो ढीली हो जाती है, जिससे क्या होता है ये मिट्टी के कण हवा में, हवा के साथ बहने लग जाते हैं, जिससे वहाँ का क्षरण होने लग जाता है। नेक्स्ट है, अफीम किससे प्राप्त होता है? तो अफीम जो है वो पेपावर सोनीफेरम से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत हुई थी, तो ये 2 अक्टूबर 2014 में जब मोदी सरकार बनी थी तो सबसे पहला अभियान ही यही था। नेक्स्ट है, तो आपको जोड़ी मिलाना था कि कौन सा रोग किससे संबंधित है, तो इसमें ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट होगा। इसको हम डिस्कस करें तो मलेरिया जो है, देखिए मलेरिया आपको पता ही है, इसमें मलेरिया और जो क्षय रोग यानी कि टीबी है, इसमें ट्यूबरक्लोसिस, अगर आप लोग इसी से ही समझ, सम, समझ जाते हैं तो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से ये बीमारी होती है, तो इसका ऑप्शन जो है वो बी हो जाता। तो यहाँ पर बी ऑप्शन जो है वो इसमें आप देखें, चेक करें तो तीसरे का बी होना चाहिए, तो यहाँ पर जो बी है वो करेक्ट होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट है, बर्फ़ से बना जो घर है वो क्या कहलाता है? तो बर्फ़ से बने घर जो है वो इग्लू कहलाते हैं और ये स्पेशली अमेरिका में पाए जाते हैं। अमेरिका में कुछ लोग जो है वो बर्फ़ में अपने ऐसे इस टाइप के घर बना के रखते हैं और उसी में ही निवास करते हैं अभी भी। तो इसे क्या कहा गया है? इग्लू कहा जाता है। राजस्थान का जिला जो अधिकतम जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है तो ये है नागौर। नागौर जिला जो है सबसे ज़्यादा जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। तो ये कपड़ा जो बिना सिले पहना जाता है, तो बिना सिले कौन से कपड़े आप पहन सकते हैं? यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है। देखिए टी शर्ट और लुंगी और टोपी जो है भी सीना सिले भी पहनी जा सकती है, लेकिन यह लुंगी की वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम है। लेकिन वहीं धोती, साड़ी और पग, पगड़ी जो है वो भी सीधे पहने जाते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर हम डी को ले लेते हैं। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आप करेक्ट मान सकते हैं। नेक्स्ट है, ग्रेगर जॉन मेंडल ने सबसे पहले शोध किया था। तो इन्होंने मटर के पौधे उगाए थे। इन्होंने क्या करा था, मटर के पौधों को पास पास में लगाया था, जिसके परिणाम स्वरूप इसमें परागकरण हुआ था और इसमें मतलब परागकरण की मदद से इन्होंने अपने इसमें संशोध शोध जो है उसको किया था। प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो ये राकेश शर्मा है, ऑब्वियस सी बात है, सभी को याद होना ही चाहिए। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान के किस दुर्ग को चिड़िया टूक के नाम से जाना जाता है? तो मेहरगढ़ दुर्ग को चिड़िया टूक के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, जल दिवस मनाया जाता है। तो जल दिवस जो है वो 22 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एंजाइम लार में उपस्थित होता है? तो लार में जो है वो टाइलिन एंजाइम उपस्थित होता है, जो कार्बोहाइड्रेट्स को सबसे पहले पचाता है। तो चावल और जो आप लोग खाते हैं चावल और आलू वगैरह, तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिया गया यातायात संकेत किसको इंगित करता है? तो ये तो ऑब्वियस सी बात है, सभी को पता होगा रेलवे क्रॉसिंग से, क्योंकि ये रेलवे की जो क्रॉसिंग है उसको बता रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में किस देवता को ऊँटों का देवता कहा जाता है? तो ये पाबूजी को कहा जाता है ऊँटों का देवता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? तो जब पूरे विश्व में वन्य जीव संरक्षण लाया गया तभी से इसको लागू कर दिया है। ये है उन्नीस सौ बहत्तर में। उन्नीस सौ तिहत्तर में ये एक्ट बन गया था और इसे पूरी तरह से लागू कर दिया और तभी टाइगर रिजर्व भी लाया गया। नेक्स्ट है, जो जातियों को रेड डाटा बुक प्रकाशित करता है वह संगठन है। तो रेड डाटा बुक जो है वो आई यू सी एन द्वारा जारी किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी है। आई यू सी एन जो है वो यू एन की संस्था है जो स्पेशली इसी के लिए जानी जाती है कि जो संकटग्रस्त प्रजातियां हैं उनको इस लिस्ट में रेड डाटा बुक में जाना जाता है। रेड डाटा बुक में तीन पेज होते हैं, एक होता है रेड, एक होता है ग्रीन और एक होता है ग्रे।
तो इस तरह की इसमें सूची होती है। रेड डाटा का मतलब बहुत ज़्यादा संकट में है, ग्रीन का मतलब है कि अभी वो खतरे से बिल्कुल बाहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विविधता शब्द किसने दिया था? तो जैव विविधता शब्द जो है वो डब्ल्यू जी रोंटन द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा त्यौहार श्रावण की पूर्णिमा को मनाया जाता है? तो ये रक्षाबंधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीताबाड़ी का मेला यानी सहरिया जनजाति का कुंभ कहाँ आयोजित होता है? तो ये केलवाड़ा बारा में होता है। राजस्थान का राजवृक्ष है, तो राजस्थान का राजवृक्ष है खेजड़ी। निम्न में से कौन सा एंजाइम अग्नाशय द्वारा स्रावित नहीं होता है? तो रेनिन एंजाइम अग्नाशय द्वारा स्रावित नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी है, तो ये है गंगे डॉल्फिन। तो ये थे हमारे पर्यावरण के टॉप क्वेश्चंस। आने वाले वीडियो में हम अदर क्वेश्चंस को भी आपको एग्जैक्ट आंसर बताने की कोशिश करेंगे, तो बने रहे हमारे साथ और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।